देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार जातिवार जण करना के लिए 27 सस्तंबर से राजबर शुरू करेंगे साउधान यात्रा 75 जिलों से होकर पहुँचेंगे बिहार मुखुल रहतोगी दुबारा बने भारत के ओटाउनी जनरल केके वेड़ू गोपाल के बास संभालेंगे पत इलेक्ट्रिक स्कूटर रिचार्ज यूनिर से फैली आग दम घूटने से कई मौते कई लोग खिर्की से कूदे नगर निगब और अल्डिये की सूची में मालिक का नाम अलग 20 साल पहले मांची जो खारिज हुआ फिर भी चलता रहा मतुरा में 30 बच्ची जनवी तो पिता सोचा समाज क्या कहेगा बेटी को जहर खिला कर तलाब में फेका नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नंदनी आदव वक्त हो चुका है उत्रदेश की बड़ी खबरों का आई रू करते हैं खबर की ओर ग्यानवाबी मामले पर वारार्षी जिला डालत के फैसले पर बाबरी पक्ष के पैरोकार का विवादिद बैयान सामने आया है उन्होंने कहा है कि काशी में गलत हो रहा है वो मच्चित और हमेशा ही रहेगी साथी कहा कि आयोध्या दूसरा मामला था हिंदू पक्ष ने आगे न बढ़ने की बात कही थी आयोध्या मामले में कोई रूची नहीं ली थी लेकिन काशी में ऐसा नहीं होगा साथी RSS पर आरोब लगाते हुए कहा कि ये लोग चाहते हैं कि वह गलत हो तो सही हो जाए मुलक में अब खोन-खराबा के अलामा कुछ नहीं है आजी महबू पेरुकार ने किया कुछ कहा आई सुनाते हैं प्रदा ने तो क्या फैसला दिया है खासी में जो हो रहा है वो गलत हो रहा है और वो मस्जिद है, मस्जिद ता कयामत रहेगी और हम वहाँ फैसले से नहीं मुपा जाएंगे, देखेंगे जब तक क्या होता है, अजब दिया के मसला जो था एक दूसरी तरीके से था, और यहाँ हम लोगों ने खामोसी से इस दिये का कि चलो अदारत तो फैसला खतम हो ज या जुद्जा के मसले में हम लोगों ने कोई इंटरेस्ट नहीं लिए, अगर वहाँ ऐसा हुआ, तो वहाँ बहुत बुरा होगा। गाजियाबात के लिए नगर इलाके में एक डॉक्टर को वीदेशी नमबर से सरतन जुदा करने की धमकी मिली है, जिसके बाद पिरिद ने पुलिस को मामने की जानकारी देते हुए, एफाई आर दज कर आई, साती आरूपियों के खलाफ सक्त कानूनी कारिवाई की मांग भी की है. में जो है कनिया कुमार और डॉक्टर उमेज के पास भेजना है, मैंन का बात क्या भाई, तो बोलता है कि गुस्ता के रसूल की एक ही सजा, सरतन सजुदा, सरतन सजुदा, और तुम्हारी हमने पूरी रहकी कर ली है, तुम्हारा मोधी धोधी, ऐसे करके बोला है, मोधी, में जो है कि जहां भी बैठा हमें सब पता है, इस तरह कि गौरकपुर में गांधी प्रतिमा के नीचे पिछले बारत दिनों से दर्जनों लोगों ने धरना दिया है, आपको बता दे कि ये लोग पांच परिवार से जुड़े हुएं, धर असल प्रशासन ने दुकानदार लगाते हुए धर ना दिया है, इस अरिकार लोग धरने पर बैठे हैं, मामला यह सर हमारी दुकान है, पचास साथ बरसों से, हमारे बाबा भी पालिस लगाते थे, हमारे पिता जी भी लगाते हैं, और हम भी लगाते हैं, कौडी राम गोला रोड पे, फिर सर हमको PWD भी नोटीज दिया, हमारे दुकान के पिछे रोडवेज की बाउंडरी है, उसके बाद रोडवेज की जमीन है, रास्ता कहीं और है, और रोडवेज भी हमको नोटीज देता है, नोटीज जब रोडवेज भी भाग ने दिया 17 लोगों को, तो क्यों तोला गया तिर पांच लो नहीं, जो धनादू सेथ हैं, बड़ी-बड़ी कोटी हैं, उनको जाकर एक वर निर्चन किया जाया, जो लाखो रुपया महीने उठाते हैं, उनको छोड़ दिया गया, और हम गरीवों को क्यों तोड़ा गया? गोंडा में एक धर्म विशेस की महिलाओं और लड़कियों के प्रती अभधर भाशा का प्रयूग करते हुए एक पोस्ट वारल हो रहा है, जिसके बाद सामाजी कारेकरता और भाशपा के सान मोर्चा की नेतानी कोटवाली में तहरी दी, जिसके बाद पुलिस ने लेकपाल की पीटाइक करते हुए वीडियो जम कर वारल हो रहा है, जिसके बाद दुवारत कहने पर लेकपाल ने बात अंसूनी कर दी, किसान तैसिल के चक्क लगाते रहें, लेकिन पैमाईशी नहीं की गई लोगों की जान से खिलवार करने वाली जोला चाप डॉक्टरों और नर्सिंग होम एक लंबी श्रिंखला भरी पड़ी है, इस क्रम में अमीठी की जायस में देव नेशनल नामक एक नर्सिंग होम लंबे समय से फरजी तरीके से संचालित हो रहा था, जिसको स्वास विवा की और से नजर अंदाज किया जा रहा था, ऐसे में आईजी आरेस पर इसकी शिकायत के बाद आनन फानन में इस आवैन नर्सिंग होम की जाच कराएगे, जिसके बाद पता चला की डॉक्टर बीना किसी मेडिकर डिगरी के अपने नाम के आगे डॉक्टर लिक कर लोगों का इलाज करता था, वही अदिक्षक ने बताए कि मामला ने रिक्षड आख्या भेज कर फर्जिंग नर्सिंग होम के खलाफ कारिवाई के लिए सेमो को पत्र लिखा गया है वहां पर जो प्रदीप उसके संचालत हैं डारेक्टर है वो डाक्टर प्रदीप लिखते हैं तो क्या कोई डेगरी उनके पास आपको अपलगों चंदौली के इंडियन ओवर्सीज बैंक में खाती में नंगर जमा करने आए वेक्ट जिसे उच्चाकिरी का मामला सामने आया आपको बता दे कि फुटकर कराने के बहाने चोर युवक के सोले हजार लेकर भग गयें वहीं बैंक में सुरक्षा के ले तैनाथ पुलिस कर्मी मूग दर्शक बनी रही गाजियाबाद के थाना लोनी बॉर्डर के लालबाग चौकी शेतर में अनियंत्रित होकर एक कार के नाले में गिनने का मामला सामने आया जिसके बाद सूचना मिलने पर पुलिस दे तुरंत क्रेन की सहायता से गाड़ी को नाले से बहार निकलवाया जानकारी के मताबित कार के सामने एक किस कूटिया गई थी जिसको बचाते समय गाड़ी अनियंत्रित होकर नाले में गिर गई फलहाल के लिए उत्रपदेश की खबरों में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोका